तो आप सभी लोग जानते हैं कि 24 जुलाई को जेके सेट का पेपर हुआ थे 28 जुलाई को 11 बजे मैंने उस पूरे के पूरे जेके सेट पेपर को सॉल्व कराया तो उसी से रेलेटेड मैं ये छोटा सा एक वीडियो आप लोग के लिए लेकर के आया हूं कि कितना कट अफ जा सकता है और आप लोग को मैंने उसमें ये भी बताया कि कैसे 85 प्लस क्वेश्चन्स जो हैं वो डायरेक्ली हमारे पढ़ाय हुए से आया है तो अगर आप भी अपना भविश बनाना चाहते हैं किसी भी एंट्रेंस एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं देखिए जेके सेट जो एक्जाम लिया जेके सेट ने असिस्टन प्रोफेशर्शिप के लिए तो हम UGCNET का सेले बस आपको कवर कराते हैं लेकिन जेके सेट और UGCNET का जो पेपर था वो एक गम सिमिलर था तो क्या हुआ 85 प्लस क्वेशन डायरकली आपको महां से देखने के लिए मिले यानि वो सारे सुटेंट्स जो हमारे क्लास में थे और जम्मू कश्मीर से थे और जिन्होंने जेके सेट दिया है उन सब को बहुत पायदा हुआ है आप क्या कर सकते हैं 9241-33366 पर आप कॉल करके आप 9 6500-5294 पर भी कॉल करके आप हमारी क्लास को एंरोल कर सकते है तो उसी से related ये मेरा आज का ये वीडियो है कि कटफ कितना जाने की संभावना है तो जिस जो मेरा एनालेसिज है जम्मू कश्मीर को ले करके मुझे लगता है कि जो कटफ है वो अल्मोस्ट 65 से 70 परसेंट अगर आप ला रहे हैं दोनों पेपर में ला करके अगर आपका स्कूर 65 से 70 परसेंट के बीच में कहीं बैठ रहा है यह कोई ओफिशल कटफ नहीं है स्टुनेंट्स यह हमारे एक्सपिरियंस के अधार पे हम आप लोग बता हम आप लोगों को बता पाते हैं आज तक जितने भी बार मैंने कटफ दिया है ठीक है पिछले यूजी सीनेट कभी पिछले मैं परिप चार-पांस-छे सालों से लगतार कटफ मैं निकालता हूँ और 100% कटफ जो है उसी के आसपास लैटता है तो मुझे लगता है कि 65% से लेकर के 70% के बीच में कटफ जो है बो जा सकता है अच्छा 65 से नीचे भी जा सकता है क्योंकि काश्मीर के हालात ऐसे रहते हैं ठीक है तो यह जम्मू काश्मीर का तो किसी भी हालत में नहीं जाएगा ठीक है तो स्टुडेंट्स अगर आपने अभी तब टेलीग्राम चैनल को नहीं जॉइन किया है टेलीग्राम चैनल को जॉइन कर लीजिए वाइजू जे एक्जाम प्रेफ सोशलोजी वाइम अनुष सरमाम से टेलीग्राम चल रहा है ह अगर आप लोगों की चैनल कर सकते हैं तो अगर आपका 65 स्कॉर है तो आप सेख साई ठीक है ठीक है और अगर अभी तक आपने मेरे जेके सैट का जो पेपर मैंने आप लोगों को सॉल्व कराया अगर नहीं देखा है तो उसको देख लो यूजी सीनेट के पेपर में और बाकी के एंट्रेंस के पेपर में भी आपको उससे बहुत सारी मदब मिलेगी ठीक चले थैंक्यू वेरी मच अल्ट बेस्ट गॉड ब्लेस्ट यू बाई बाई जय हिंद्ट